Hello, good morning students, welcome to my YouTube channel Accounts Boss. Accounts Boss में आपका स्वागत है बच्चे। चैप्टर मेरा चल रहा था financial statement of a company, जिसका लेक्चर नंबर 5 हम आपके साथ आज डिस्कस करने वाले हैं। और आज का टॉपिक होगा बच्चे problems of balance sheet of a company, जिसमें हम शेयर कैपिटल आपको शो करना सिखाएँगे। Examination point of view से ये 4 मार्क्स का है। जरा आप ध्यान से सीखेंगे, आसानी से आप समझ जाएँगे और बहुत सारे क्वेश्चन हम इससे रिलेटेड करवाने वाले हैं, घबराने की जरूरत नहीं है। आपके स्क्रीन पर एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन से मैं शुरुआत कर रहा हूं। आइए जरा क्वेश्चन को हम लोग रीड करते हैं बच्चे। When the company has called up the full value of nominal value of share, full nominal value of share, ये क्वेश्चन इस पे बेस्ड है जब कंपनी पूरा, अ, पैसे मांग ले ली, मांग लेती है। ऑथराइज्ड कैपिटल मरकरी लिमिटेड का 15 लाख है, divided into one lakh fifty thousand equity share of 10 each. Face value दी हुई है, नंबर ऑफ इक्विटी शेयर दी हुई है ऑथराइज्ड की। Out of this company issued 1 lakh equity share, 15 lakh में से, अ, 1 लाख इक्विटी शेयर, मतलब 1.5 लाख में से 1 लाख इक्विटी शेयर आम जनता को पब्लिक के लिए इशू किया जाता है। और पब्लिक अप्लाइड करती है 98,000 इक्विटी शेयर के लिए। सारे पैसे रिसीव हो चुके हैं। कैसे आप इसे बैलेंस शीट में दिखाएंगे शेयर कैपिटल के रूप में? इस बैलेंस शीट में तो schedule 3 part 1 of the companies act 2013, और आपको नोट्स टू अकाउंट भी बनाने हैं। तो ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में अगर आता है तो ये आपका 4 मार्क्स कैरी करेगा। इसकी इंपॉर्टेंस आप समझ सकते हैं। और बड़ा इजी क्वेश्चन है बच्चे, इतना इजी क्वेश्चन है कि आप जरा ध्यान से देखेंगे और सीखेंगे तो हर चीज आपका क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले तो हम एक बैलेंस शीट का फॉर्मेट बना लेते हैं, जरा हेडिंग लिख लेते हैं। सोल्यूशन में आते हैं बच्चे, क्वेश्चन नंबर 1 का। सबसे पहले तो आप लिखेंगे बच्चे बैलेंस शीट, और जिस कंपनी का बैलेंस शीट है उसका नाम लिख देंगे, बैलेंस शीट ऑफ। बच्चा बैलेंस शीट में बैलेंस और शीट अलग-अलग लिख सकते हैं, घबराने की जरूरत नहीं है। कोई बच्चा बोल देता है सर शीट तो अलग होगा, हाँ बच्चे शीट अलग होगा। तो balance sheet of Mercury limited, नाम तो आपको मालूम ही है, मरकरी लिमिटेड क्वेश्चन में दी हुई है, वही लिखना है, अपने से नहीं लिखना है, ठीक है। जो भी डेट क्वेश्चन में रहता है जनरली ये फाइनेंशियल ईयर का एंड वाला बात होता है, वो आप लिख लेंगे। उसके बाद एक स्केल से के यूज करते हुए एक लाइन ड्रॉ करेंगे बच्चे। सीधा लाइन के लिए हम भी स्केल यूज करते हैं बच्चे।
आइए, लाइन ड्रॉ करने के बाद आप करेंगे क्या, जरा इसको ऐसे आप घुमा लें। घुमाने के बाद मैंने आपको बताया है कि दो कॉलम होते हैं, एक प्रीवियस ईयर के लिए, एक करंट ईयर के लिए, और एक पतली सी हम लोग बनाते हैं नोट नंबर के लिए। इस प्रकार ये बन गया। आप यहाँ पे लिखेंगे पार्टिकुलर्स, फॉर्मेट अच्छा से लिखेंगे। यहाँ पे आप लिखेंगे नोट नंबर, यहाँ पे आप लिखेंगे करंट ईयर का अमाउंट, यहाँ प्रीवियस ईयर का आप अमाउंट लिख देंगे, amount of previous year, amount of current year. Questions आप देख रहे होंगे बच्चे। क्वेश्चन में सबसे पहले जो है ऑथराइज्ड कैपिटल, हम लोग भी यहाँ से शुरू करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे बच्चे। सबसे पहला हेडिंग इक्विटीज एंड लायबिलिटी हम लोग देते हैं, इक्विटी एंड लायबिलिटीज, लायबिलिटीज। ये हेडिंग लिखने के बाद number one share holders fund आता है बच्चे, आपको याद होगा तो। शेयर होल्डर्स फंड के अंदर आता है नंबर ए शेयर कैपिटल, और यही शेयर कैपिटल आपका फाइनल आंसर होगा इस क्वेश्चन का, और यही आपको बनाने के लिए बोला है क्वेश्चन में। दूसरा पार्ट क्या बोला है, नोट्स टू अकाउंट भी बनाना है। नहीं भी बोलता तो हमें नोट्स टू अकाउंट बनाने होते। तो आइए जरा हम नोट्स टू अकाउंट बनाएंगे, और यही नोट्स टू अकाउंट तो हमें सीखने बच्चे, इसी के लिए तो हम आए हैं आज, आज के क्लास में। नोट्स टू अकाउंट बनाने के लिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। लाइन ड्रॉ करने के बाद एक पतली सी और लाइन ड्रॉ कर लेंगे। एक अमाउंट की कॉलम यहाँ पे आप चाहते हैं थोड़ा सा अच्छा लगे तो एक अमाउंट की कॉलम भी ड्रॉ कर लेंगे। ड्रॉ करने के बाद बिल को हटा देंगे। सबसे पहले तो यहाँ लिख देंगे बच्चे पार्टिकुलर्स, यहाँ पे आप अमाउंट रुपीस का साइन लगा देंगे। सबसे पहला आइटम यहाँ पे होगा नंबर वन, हम डिस्कस कर रहे हैं शेयर कैपिटल का।
और शेयर कैपिटल के अंदर आता है सबसे पहले ऑथोराइज्ड कैपिटल। शेयर कैपिटल के अंदर सबसे पहला जो होता है ऑथोराइज्ड कैपिटल, जिसको हम लोग registered capital, nominal capital, maximum capital के भी नाम से जानते हैं। क्वेश्चन जरा हम लोग पढ़ेंगे तो डेढ़ लाख इक्विटी शेयर था टेन रुपीस की। तो यहाँ पे लिखेंगे बच्चे, जरा मैं कलर चेंज कर दूँ आपको दिखे जरा। वन लाख फिफ्टी थाउजेंड और यहाँ पे साथ में लिखेंगे equity shares shares of rupees ten each. बच्चे ये बस नाम के लिए हमें लिखने होते हैं, मल्टीप्लाई करके ये जो पंद्रह लाख वैसे क्वेश्चन में दी हुई है यहाँ पे लिख दिया। और यहाँ पे आप डबल लाइनिंग दे देंगे, इसकी कोई जरूरत नहीं होती है, बस इसे शो करना होता है, इसकी कोई कैलकुलेशन में जरूरत नहीं होती है। ऑथोराइज्ड कैपिटल के नीचे आप दूसरा पार्ट देंगे इशूड कैपिटल, और ठीक इशूड कैपिटल में आप देखे थे कि एक लाख शायद इक्विटी शेयर था, देख लीजिए क्वेश्चन। तो यहाँ पे इशूड कैपिटल में आप यहाँ पे लिखेंगे एक लाख इक्विटी शेयर्स, और ये भी दस रुपया का था तो यहाँ टेन ईच लगा देंगे। प्रीमियम होता तो प्रीमियम को शेयर कैपिटल में ना लिख दिखा के हम लोग शेयर होल्डर्स फंड का दूसरा रिजर्व एंड सरप्लस उसमें दिखाते हैं। खैर प्रीमियम वाला क्वेश्चन भी हम लोग बनाएंगे और इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका दस लाख आएगा। और इसकी भी कोई ज़रूरत नहीं होती है, बस इसे शो करते हैं, इसलिए डबल लाइनिंग यहाँ दे देंगे। डबल लाइनिंग लेने का मतलब है ये आपस में ऐड नहीं होगा, मतलब पंद्रह लाख में आप दस लाख कभी ऐड नहीं करेंगे। डबल लाइनिंग मतलब यही होता है अकाउंट्स में। ये फाइनल हो गया, बस इसे अब दिखाना है। इशूड कैपिटल के बाद आपने देखा था तीसरा होता है बच्चे सब्सक्राइब कैपिटल, फॉर्मेट अगर आपको याद होगा तो। और सब्सक्राइब कैपिटल में दो भाग होता है, अभी अभी लेक्चर फोर कंप्लीट हुआ। सब्सक्राइब कैपिटल में दो भाग होता है बच्चे, subscribe and fully paid up और दूसरा subscribe but not fully paid up. अगर हम गौर करें इस क्वेश्चन में बच्चे तो ये काफी इजी क्वेश्चन है। हेडिंग भी दे दिया कि कंपनी ने पूरे पैसे मांग लिए और पूरे पैसे शेयर होल्डर्स ने दे भी दिए। देखो यहाँ लिखा हुआ है the public applied for 98,000 equity share and all the money was duly received. सारे पैसे मिल चुके हैं। बस आसान क्वेश्चन है बच्चे, बस मैं चाहता था आपको बता दूं। बस यहाँ पे आप याद रखिएगा ये वाला जो आइटम है subscribed and fully paid up में जाएगा कि subscribed but not fully paid up में जाएगा। तो मैं आपको बता दूं इस क्वेश्चन नंबर वन में ये सारे आइटम जाएगा subscribed and fully paid up.
तो कितने शेयर दी हुई है बच्चे? तो 98,000 मतलब एक लाख में पब्लिक से 98,000 के लिए सब्सक्रिप्शन आया है। तो 98,000 यहाँ पे लिखेंगे 98,000 इक्विटी शेयर्स पूरे के पूरे कंपनी ने मांगी है तो दस रुपया ईच और 98,000 को 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा बच्चे नाइन लाख एट्टी थाउज़ेंड और ये सबसे इजी क्वेश्चन है। और यही नाइन लाख एट्टी थाउज़ेंड आप शेयर कैपिटल में जो कि यहाँ पे हम नोट नंबर जरा डाल दे वन यहाँ पे लिख देंगे नौ लाख अस्सी हज़ार और आप चार नंबर लेके चले जाएँगे। कभी कभी इतना इजी क्वेश्चन आता है, बिल्कुल हाँ बेटे। ये जो नोट नंबर वन हमने लिखा और इसी नोट नंबर का हमने अगर आप गौर करेंगे तो एक्सप्लेनेशन मैं यहाँ पे दिया हूँ नोट्स टू अकाउंट में शेयर कैपिटल, यहाँ पे देखिए वन नंबर मैंने लिखा है, यही नोट नंबर है, जरा देख लीजिए ये नोट नंबर है वन और इसका आंसर है नाइन लाख एट्टी थाउज़ेंड। इसको आप जोड़ेंगे नहीं, ऐसे ही छोड़ देंगे क्योंकि ये पूरा क्वेश्चन नहीं है, ये एक्चुअली एक्सट्रैक्ट है। तो आप यहाँ पे लिख भी सकते हैं एक्सट्रैक्ट ऑफ Balance Sheet. ये बड़े क्वेश्चन का एक छोटा सा पार्ट है। आप इस क्वेश्चन में सिर्फ और सिर्फ शेयर होल्डर्स फंड का जो हेड होता है पहला शेयर कैपिटल, वही दिखा रहे हैं। तो आपने गौर किया इस क्वेश्चन में कि ये क्वेश्चन जो है काफी इजी है। अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो आप आसानी से चार मार्क्स ले आएँगे। अगर इसे थोड़ा भारी भी आता है तो चार में तीन नंबर कैसे लाएँगे, दो नंबर कैसे लाएँगे, एक नंबर कम से कम कैसे लाएँगे, ये भी सीखना तो जरूरी है बच्चे। तो आप उसके लिए कुछ नहीं, ये फॉर्मेट आप जरा देख लीजिए कि कैसे मैंने आपको फॉर्मेट बताया कि जो शेयर कैपिटल है वो शेयर होल्डर्स फंड के अंदर जाता है और share holders fund equity and liabilities के अंदर जाता है। लिखने के भी तरीका देख लीजिए, ये कैपिटल रोमन में वन मैंने लिखा, उसके अंदर मैंने वन लिखा, तो थोड़ा सा आप इधर हट जाएँगे और फिर उसके अंदर ए नंबर है और ए नंबर में मैंने लिखा शेयर कैपिटल। बी में रिजर्व एंड सरप्लस होता है बच्चे, तो खैर हम रिजर्व एंड सरप्लस पे भी चर्चा करेंगे, घबराने की जरूरत नहीं है। मैं तो बस सिंपली आपको ये सिखा रहा हूँ कि कैसे आप चार नंबर इतने इजी क्वेश्चंस में ले आएँगे। और मैं फिर से बता दूँ, अथॉराइज्ड इशूड बस दिखाने के होते हैं, मतलब आप बोल सकते हैं ये हाथी का दांत है, बस दिखाना है। हाथी का जो बाहर वाला दांत होता है ना, बस दिखाने के लिए होता है, अंदर उसका जो बड़े-बड़े दांत होते हैं वो उससे खाते हैं हाथी, लेकिन जो बाहर वाले होते हैं शो करने के लिए होते हैं। तो ये पंद्रह लाख और दस लाख जो आपके स्क्रीन पे नजर आ रहा है, ये सिर्फ और सिर्फ शो ऑफ करने के लिए, और शो तो बिल्कुल करना ही है। तो इस क्वेश्चन में अगर मार्किंग की बात किया जाए तो बच्चे रियल ये जो शेयर कैपिटल नौ लाख अस्सी हज़ार है, यहाँ पे वन मार्क्स मिलेगा और ये तीन पॉइंट आप देख रहे हैं यहाँ पे, पंद्रह लाख, दस लाख, नौ लाख अस्सी हज़ार, यहाँ पे एक एक नंबर मिल जाएगा। टोटल ये चार नंबर का क्वेश्चन हो गया। तो बच्चे कुछ नहीं बुझाता है तो मैं आपको बता दूँ, जो सबसे वीक बच्चा बैठा है यहाँ पे, सबसे कमज़ोर बच्चा बैठा है, लेकिन वो मार्क्स लाना चाहता है तो ये वाली दोनों पॉइंट तो वो लिख ही सकता है और ये नाम तो उतार ही सकता है, भले ये ये वाली अमाउंट उससे नहीं है। तो नाम लिखना सीख लो और कुछ मार्क्स लाना सीख लो बच्चे। कैसे भी देखो, सीबीएसई बोलता है कि मैं मार्क्स देने के लिए खड़ा हूँ, बस आओ और मेरे से मार्क्स ले जाओ, मैं बांट रहा हूँ, मैं बांट रहा हूँ और तुम मार्क्स ले लो। सीबीएसई एकदम बोल रहा है, खुल के बोल रहा है, बच्चे को सिर्फ़ जाके ले लेना है, बच्चे को सिर्फ़ जाके ले लेना है उसके। लेकिन मैं क्या बताऊँ, माय गॉड, जब मैं कॉपी चेक करने जाता हूँ तो बहुत सारे बच्चे ये पंद्रह लाख दस लाख भी लिखने लिख नहीं पाते। बड़ा शर्म की बात है बच्चे। मैं उन उनके लिए भगवान से बड़ा दुआ मांगूँगा, प्रार्थना करूँगा कि भाई उन्हें गॉड जी जरा उनके भी दिमाग में कुछ बुद्धि डाले और वो बच्चे अथोराइज और इशूड लिख के तो आ ही जाए। बच्चे मैं बता रहा हूँ, मैं फिर से बता दूँ, सीबीएसई बोर्ड एकदम खड़ा रहता है कि ले जाओ मार्क्स, बाप रे अस्सी मैं दूँगा, अस्सी दूँगा, अस्सी, एट्टी में एट्टी आएगा बच्चे। बिल्कुल बहुत सारे बच्चे लाते भी हैं और उन उनके लिए तो मेरे तरफ़ से बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेसन है। जो 80 में 70 60 भी लाते हैं वो भी बहुत बेस्ट स्टूडेंट है। ठीक है, बस फेल नहीं करना है, है ना बच्चे? चलिए तो आज के लिए बस एक ही क्वेश्चन है। मैं सोचा हूँ जरा छोटा छोटा लेक्चर बनाऊँ और एक एक क्वेश्चन मैं बैलेंस शीट पे बताऊँ ताकि आपको सारा चीज आपके सारे दुख दू, दूर कर दूँ मैं, आ, कोई प्रॉब्लम ना हो। ठीक है बच्चे, तब तक के लिए बाय, फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर, लेक्चर नंबर सिक्स में। Thank you.